B.A. B.C.M. B.S.C. M.A. M.C.M. करें विश्व की सबसे बड़ी युनिवर्सिटी इगनो से सॉल्ट असाइन्मेंट्स और गाइडबुक्स प्राप्त करें संपर करें महाकाल कम्प्यूटर्स D.A.V. P.G. कॉलेज के पास पंच मदीरा मोर से दाहिने सीवान सरदर्द, मिर्गी, नशा, भूलने की बिमारी, अत्यदिक गुस्सा आना, घबरहाट एवं नस की समस्याओं से अगर आप भी है परशान तो मिलिये शहर के मशूर साइकार्टिस डॉक्टर पंकच कुमार गुपता से हमारा पता है डॉक्टर्स रामा जी चौदी से सौ कदम पूरब, डॉक्टर्स कॉलनी वहडिया रोट सीवान, संपर्क नंबर 85399-491 कावन श्री तेश्री परशाद यादव आप नंपक्च रख्या है अधैक्ष महदे हम इस नई सरकार के विरोध में खड़े हैं और सबसे पहले हम माने मुक्ध मंतरी जी को धन्यवाद देना चाहते हैं कि लगतार नौ बार उन्होंने शपत लेकर के इतिहास रचने का काम के और नौ बार तो लिया ही महदे लेकिन एक ही टर्म में तीन तीन बार लिया ऐसा अधुन नजारा हम लोगों ने नहीं देखा हमाने दोनों समराच शौदरी जी डिप्टी सीयम बने बड़ी खुशी है कि ये डिप्टी सीयम बने इनका ब्यान हमने देखा कि भाजपा जो है इनकी मा भाजपा पाटी जो है मा लेकिन हम तो कहना चाहते है आज़े दीन आपकी मा हुई है उरिजिनल तो आपको पहले हमारे दल में ही थे आपके दल में नहीं अच्छा चलिए ठीक चलिए कोई बात नहीं आप आश्विकार कीजे लेकि जनता तो इस बात को जानती है हमें खुशी है कि साथ वे दो दो डिप्टी सीयम बने और विजे सिनाथ जी भी डिप्टी सीयम बने स्पीकर पत्पे भी रह लिए नेता विरोधी दल भी रह लिए और दिप्टी सीयम भी रह लिए इन्होंने भी तिहास रच दिया एक टम में तीन-तीन पत इन्होंने भी ठालिया तो यह आप सोचे थे कि नहीं भी जबावू और आपके दिमाग में आया था कि आप एक टम में एक टरम में तीकर भी दिप्टी सीयम भी और नेता विरोधी दल भी आप बन गए तो इसके लिए आप तीनों लोगों को विशेश तोर पे हम बधाई देना चाहते हैं माने मुख्यमंत्री जी हमारे लिए आदरनिय थे है और हमेशा रहेंगे हम इनकी इज़त हमेशा करते आए हैं और करते रहेंगे और हम तो कई बार इनके नेत्वत पे काम करने का मौका मिला और हम लोगों ने काम किया मिल करके इसमें कोई दो रहे नहीं आगे हम सारी बात को भी हम अपने आप लोगों के समख जो है रखने का काम करेंगे अब कई बार मानने मुख्वंती जी जो है इस बात को बोलते रहें कि तुम मेरा बेटा जैसा हो कई बार बोलते हैं और हम भी अपना मानते हैं अपने गाजिन मानते हैं और आप लोग भगवान राम की चच्चा करते हैं, हम आप सब के मन में तो राम हैं, लेकिन एक बाद समझना पड़ेगा, हम तो नित्रीज जी को एक दश्रत, जो पिता हैं, उनके रूप में ऐसा गार्जिन मानते हैं, कि भाई, कई बार, जो है, इन्होंने, कई बार आप लोगों के सामने भी बुलागा, आप तो यहीं करेगा, यहीं आगे बढ़ेगा, तो चलिए, नौजवाने लोग नागे बढ़ेगा, आगे काम करेगा, लेकिन कई बार, मजबूरिया रही होंगी इनकी, जैसे दश्रत की मजबूरी थी, राज़ा दश्रत की, कि राम को जो है, बनवास जो है, भेज दिया गया, लेकिन उस बात को, हम मानते हैं कि हम बनवास नहीं आए हैं, बलकि हमको इन्हों ने भेजा है, जनता के बीच उनके सुक और दुख के भागिदार बढ़ी, पहले बार ये अपने से दूर किये, वो भी क्या मजबूरिया रही हमको नहीं पता, ना आपको पता, किसी को नहीं पता क्या मजबूरिया रही, लेकिन इन्हों ने पहली बार जब दूर किया तो एक ही बात निकल के आया क्या बात निकल के आया कि आप जो है एक्स्प्लेइन कर दीजे आपके उपर जो है मुकदमा है केस है जब दुबारा जब इन्हों ने अपनाने का काम किया तो इन्हों ने कहा कि इसा BJP वाला सब पसाने का काम करता है ED और CBI लगा देने का काम करता है देंगे हम तो आपको इज़त देते हैं और आगे भी देते रहेंगे लेकिन ही बात समझना पड़ेगा और बिहार की जंता ये जानना चाहती है कि आखिर ऐसा क्या कारण है कि आप कभी इधर रहते हैं कभी उधर रहते हैं ये तो सब लोग जानना चाहता है सब लोग की इच्छा है आखिर क्या ऐसा हो गया कि आपको ये निंदे लेना पड़ा 2020 का हम लोग चुनाओ जीद करके आएं मात्र वैमानी के बाद 12,000 का डिफरेंस था पुरे महांगर बंदर और NDA में आप क्यों छोड़ के आएं आपने यही बोला था ना कि हम NDA इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि मा Catholic को तोना जाना है हमारे उच्छा ऋकर नाएं जाना है आपने यह कहां था कि मर जयेंगे मिट्व जाएंगी तो आप विपक्षो को डोल बंद करके जो ताना शाह है उसको डुबारा नहीं आने देना है इसलिए ना पाय थे और अप जब गुवर्णर हाउस गया मुख़े मुख्यमनत्रि जिए जब आप बहहर आए तो आपने बुला कि आपका मन आपने ये बोला कि मन नहीं लग रहा है